अगर आपसे कोई पूछे कि भारत के संविधान निर्माता का नाम बताओ तो आप सबसे पहले बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव Ambedkar का नाम लेंगे। हालांकि ये स्वाभाविक भी है क्योंकि संविधान बनाने में उनके योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। लेकिन क्या आप जानते हैं संविधान निर्माण के लिए बनाई गई ड्राफ्टिंग कमेटी में एक ऐसे शख्स भी थे जिन्हें खुद Ambedkar भी स्वयं से बेहतर बताते थे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रीटा और आप देख रहे हैं BHEEM SENA. आज के video में बात होगी मशहूर कानूनविद और वकील Alladi Krishnaswami Ayyar की, जिन्हें Ambedkar ने अपने से बेहतर बताया था। Alladi Krishnaswami Ayyar के बारे में काफी कम लोग जानते हैं। उन्हें तमाम वैश्विक देशों के संविधान और कानून की सबसे बेहतर समझ थी। उस समय मद्रास के एक गांव में जन्मे कृष्णस्वामी अय्यर को असीमित ज्ञान था। उन्होंने मद्रास में एक वकील के रूप में काम किया था। उनकी विद्वता ने 1946 में ही जवाहरलाल नेहरू को व्यक्तिगत रूप से संविधान सभा में आमंत्रित करने के लिए प्रेरित किया। उस समय तक बाबा साहेब का नाम सामने नहीं आया था। भारतीय संविधान के मुख्य वास्तुकार थे बी आर Ambedkar, जिन्होंने संविधान की ड्राफ्टिंग समिति की अध्यक्षता की थी। उन्होंने अल्लादी के योगदान का श्रेय देते हुए कहा था कि प्रारूप समिति में कई लोग मुझसे बड़े, बेहतर और अधिक सक्षम थे, जैसे कि मेरे मित्र सर Alladi Krishnaswami Ayyar. आपको बता दें कि अल्लादी उस समय नौ सदन समितियों के सदस्य थे, जिनमें से ड्राफ्टिंग समिति और मौलिक अधिकारों पर एक अलग उप समिति थी। अय्यर ने संविधान के पांचवें अनुच्छेद, जो आज भी भारतीय नागरिकता को परिभाषित करता है, उसका बचाव करते हुए ये घोषणा की थी कि नागरिकता के साथ अधिकार और साथ ही दायित्व होते हैं। उन्होंने कहा था कि हम अपनी प्रतिबद्धताओं और कई मौकों पर हमारी नीति के निर्माण के संबंध में किसी भी नस्लीय या धार्मिक या अन्य आधार पर एक प्रकार के व्यक्तियों और दूसरे या व्यक्तियों के एक संप्रदाय और व्यक्तियों के दूसरे संप्रदाय के बीच अंतर नहीं कर सकते। हालांकि ड्राफ्टिंग कमेटी ने बाबा साहेब और इन दिग्गजों के नेतृत्व में संविधान को बनाकर तैयार कर लिया था। साल उन्नीस सौ उनचास में अपने समापन भाषण में अय्यर को श्रद्धांजलि देते हुए बाबा साहेब ने कहा, मैं संविधान सभा में अनुसूचित जातियों के हितों की रक्षा करने के लिए कोई बड़ी आकांक्षा लेकर नहीं गया था। मुझे जरा भी अंदाजा नहीं था कि मुझे इन जिम्मेदारी भरे कार्यों को करने के लिए बुलाया जाएगा। इसलिए जब सभा ने मुझे ड्राफ्टिंग समिति के लिए चुना तो मुझे बहुत आश्चर्य हुआ। मुझे आश्चर्य से भी अधिक आश्चर्य तब हुआ जब मसौदा समिति ने मुझे अपना अध्यक्ष चुना। ड्राफ्टिंग कमेटी में मेरे मित्र सर Alladi Krishnaswami Ayyar जैसे मुझसे बड़े, बेहतर और अधिक सक्षम व्यक्ति थे। वहीं अय्यर का ये मानना था कि संविधान के मूल्य की सच्ची परीक्षा भारत के आम लोगों के हाथों में है।
संविधान सभा के भंग होने के बाद अपने पहले व्याख्यान में उन्होंने कहा था कि मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई थी कि पूरे देश में मतदाताओं की भीड़ उमड़ पड़ी थी। आपको बता दें कि संविधान सभा से जुड़ने से पहले 1926 में कृष्णस्वामी अय्यर को परोपकार के लिए कैसर ए हिंद पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1930 में उन्हें देश में उनके योगदान के लिए दीवान बहादुर की उपाधि दी गई थी और साल 1932 में उन्हें नाइट की उपाधि दी गई। आज़ादी के करीब छह साल बाद अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में उनकी मृत्यु हो गई। Alladi Krishnaswami Ayyar को लेकर आप क्या सोचते हैं, हमें ज़रूर बताइएगा। ये भी बताइएगा कि क्या आप इससे पहले अल्लादी कृष्णस्वामी के बारे में जानते थे या नहीं। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।